इस वीडियो में हम स्टार्ट करें आपका चाप्टर मेमरीज अप चाइल्ड हुड इसमें दो आपके चाप्टर या अलग अलग स्टोरीज हैं एक है कटिंग अफ माई लॉंग हेर और दूसरा है वी तू आर हुमन बींग्स ठीक है इन दोनों को लिखा भी अलग अलग वास्तव में ऑथर्स के साथ घटी और दोनों ही किसी ऐसी कास्ट या सोसाइटी को बिलॉंग करते थी जो थोड़ा सा यू कन से मार्जिनलाइजड यानि कि जिसको हम थोड़ा सा इंसिग्निफिकेंट या छोटा समझते हैं I don't want to use these terms but समझानी के लिए थोड़ा सा बोलने पड़ रहा है तो इस तरह से जो थोड़ा सा यह सकासरे के जो है लोगों की आ कहानी है तो पहली जो है वो जिट कला-सा है और दूसरी बामा ये तो American Lady है और बामा इंडियन राइटर है силर स्वान टाट 361 ..? जहां तक यह सवाल है ना अमेरिकन इंडियन वूमन अक्चली मैंने इसको जो गूगल किया था तो मुझे ऐसा कुछ इसमें इंडिया से कनेक्शन मिला नहीं पहुत सारा गूगल करने के बाद एड इमोस्ट में इसी कन्क्लूजन पर पहुँच पाया कि अमेरिका में जो शुरू में लोग गई थे इनको इंडियन बोलते हैं तो उस बेस पर इंडियन वूमन लिखा इन्होंने स्कूल भी जिसमें वो पढ़ी उसको भी इंडियन बोलिंग स्कूल बोला बट ऐस सच इसका कोई बहुत इंडिया से कनेक्शन नहीं है अमेरिकन फूमन बॉमन बॉन इन लेट इनटींग सेंचुरी लेट नैंटींग सेंचुरी का मतलब ही हो गया की अठारा सो संथिंग वो भी एंड वाला and second is a modern Tamil Dalit writer यानि यह तो Indian writer है second one खैर, अभी हम first one की बात कर रहे है first one is Zit Kalasa born in 1876 the author was an extraordinarily talented यानि वो बहुत ही intelligent है यानि वो बहुत ही intelligent है यानि जब इतनी बड़ी उन्होंने एक story लिख दी यानि फेमस हैं कि उनके लिखिवी चीज आज तक हम पढ़ रहे है कब की बात होगी, 1500 साल पहले की बात होगी so born in 1876 she was an all extraordinarily talented and educated native American Indian woman तो मैं Indian woman को फिलाल इग्नोरी करो she was a native American native American मतलब originally American जातर लोग या बहुत सर लोग आई शुट से अमेरिका में जाकर बसे हैं they have been settled there लेकिन she was native American originally from America so native Americans are the first inhabitants of America as a writer she adopted the pen name Zit Kalasa and in 1900 यानि जब हो 24 साल की थी began publishing articles criticizing the Carlyle Indian School Carlyle Indian School को भी जब गूगल किया मैंने तो मुझे मिला it's an Indian boarding school in the United States from 1879 through 1918 तो इसका मतलब ये मैडम जब पैदा हुई उसके दो-तिन साल बाद ये स्कूल खुला तो जब वो पांच या छे साल की रही होंगी शाह तब की ये स्टोरी है ये तब का इंसिडेंट है और तब ही ये स्कूल नहने ही होग और ये बाद में फिर बन भी हो गया 1918 में भामा इस दे पैन नेम अप तमिल दलित वूमन रम रोमन कैथोलिक फैमली कुछ ना कुछ खृष्चानिटी से भी रिटन इन नाइटीन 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 तो इतना पुछ नहीं है उस जेगे की बात करें जहां वो स्कूल था it was bitterly cold, bitterly cold का मतलब extremely cold बहुत ज़्यादा ठंड थी first day ठंड भी थी और behavior भी उसके साथ जो है न थोड़ा cold behavior थी था cold behavior बोलते हैं जब कोई ठंडा means warmless यानि की rude behavior अगर किया जा था तो वैसे ही कुछ उसके साथ बहे वुआ तो the day was also bitterly cold and the snow covering the surroundings चारो तरफ बरफ की रिवी थी the first experience at the school is also bad she feels uncomfortable, unpleasant बच्चा है तो अगर बच्चे को आप school के especially first day पर properly प्यार से treat नहीं करोगा तो इसको ऐसे लगेगा कि वही मदा नहीं आ रहा है या unpleasant तो फील हो गई uncomfortable भी फील होगा जहां तक breakfast के बारे में बताया गया है a large bell rang for the breakfast तो वह bell भी काफी author को जो है न unpleasant ही लग रही थी its loud metallic voice harsh unpleasant sound crashing into the sensitive ears चोटी बच्ची थी उसके हिसाब से वह उसको bell की आवास थी वह भी बहुत तेज लग रही थी और उसको पसंद नहीं आ रही थी इसके लावा जो shoes का shore था the annoying clatter of shoes on bare floors gave us no peace जो shore था जूतों का plain floors that gave us no peace अब जूते पर जो बच्चे जाएंगे तो टक टक करते भी बात करके जाएंगे people murmured in unknown tongue unknown tongue उस sense में unknown है क्योंकि जो author है उनको वह भाशा वहां की clear नहीं थी murmured का मतलब धीरी धीरे बाते करना the narrator's soul had lost her peace and freedom it's not about soul she it's like she has lost her peace of mind simple freedom भी चली गई naturally वह पहले गाव में रहती थी वहां घूमती होगी फिटती होगी और आप से बच्चे होते हैं तो बच्चे तो ऐसे ही मनमौजी होते हैं लेकिन अपी तो वह एक boarding school में चले गई है तो it's a proper discipline कितने वज़े उटना है उसके वाद कितने वज़े आपको ready होना है अपने school के लिए everything is well planned and everyone has to go as per the plan she has lost her peace peace तो वह इस लेक हो रही है क्योंकि वह वहां पर adjust नहीं कर पा रही है and she has also lost her freedom all was useless she describes the horror she experienced when the pale-faced woman with white hair perhaps their teacher took all the girls to the dining room वह अपना dining room जाने का experience है उसको शेर कर रही है जो कि उसको बहुत अच्छा नहीं लगा ऐसा इसमें mentioned है ठीक है आप so ये they were placed in a line of girls who were marching into the dining rooms then आगे उसने बताया है कि these girls had been made to wear stiff shoes in closely clinging dresses which are in complete contrast to their native nature तो उनको लाइन में जाना था डाइनिंग रूम में जाने के लिए वह लाइन में गई girls को जो है उन्होंने hard shoes and tight dresses दी भी थी इन tight dresses से वह बहुत uncomfortable भी हो गई थी ये बताया जा रहा है कि ये complete contrast था उसके native culture से जहाँ वह रहती थी original इस जगह पर उससे बिलकुल contrast था अब देव सो साल पहले की बात है मैं क्या बूलूँ इस पर उस जमाने में शायद वह जिस जगह रहती थी क्योंकि वह native culture native place की बात कर रही है वह गाव या वह एरिया जहां वह पहले से रहती थी यानि बोर्डिंग स्कूल आने से पहले और में भी थोड़े से लूज कपड़े पहनते होंगे तो वैसे मेरे ख्याल से इन माई पर्सलिन टाइट ड्रेसे में ऐसे तो कोई इतनी प्रॉब्म नहीं है लेकिन फिलहाल जो ऑथर हैं उनको वह चीज ठीक नहीं लग रही थी उस दिन और शहाद बाद में भी नहीं लग रही होगी तब ही उन्होंने उस चीज को लिखा चोटे बाल रहे होंगे जैसे कि स्कूल में कई बर होता है और वह आपरंस पहन रही थी जैसे कि पहनते हैं और उनका शॉल भी उनसे ले लिया गया था वो शॉल और बैठी भी हों गया आम शॉर कि वह शॉल जो है वह स्कूल की युनिफॉर्म से माच नहीं कर रहा होगा तो हर शॉल had been stripped from her shoulders यह वह शॉल भी उनसे जो है वह ले लिया गया था तो यह कुछ-कुछ हमने थोड़ा सा भी देखा कि first day उनका experience जो हमारी author है कैसा था तो अभी तो just हम start ही कर पाएं इसको और next video में हम start करते हैं basically कि फिर वो जो dining room में पहुंची तो वहां क्या हुआ और फिर वो cutting of my long hair उसका क्या चक्कर है अभी कुछ भी हम discuss नहीं कर पाएं that we'll try to cover in the coming videos right thank you